patna समेत प्रदेश में गर्म हवा के प्रवाह से मौसम शुष्क बना रहेगा। अगले चार से पाँच दिनों के दौरान तापमान में दो से तीन डिग्री की वृद्धि के साथ गर्मी बढ़ेगी। गुरुवार से प्रदेश में गर्म पछुआ हवा चलने के भी आसार हैं। खगड़िया, किशनगंज को छोड़ patna सहित शेष जिलों में अधिकतम तापमान में वृद्धि दर्ज की गई। आपको बता दें कि गर्म पछुआ हवा ने राजधानी समेत प्रदेश के लोगों की परेशानी बढ़ा दी है। patna समेत आसपास के इलाकों में तेज गर्म पछुआ हवा के कारण लोग पूरे दिन परेशान रहे। राजधानी समेत तेरह शहरों का अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस से ऊपर दर्ज किया गया। खगड़िया, किशनगंज को छोड़कर patna सहित शेष जिलों के अधिकतम तापमान में वृद्धि दर्ज की गई। राजधानी के अधिकतम तापमान में सामान्य से दो डिग्री बढ़ने के साथ 40 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जबकि 42 डिग्री सेल्सियस के साथ शेखपुरा प्रदेश का सबसे गर्म शहर रहा। साथ ही शेखपुरा व मोतिहारी में हीट वेव यानी उष्म लहर की स्थिति बनी रही। मोतिहारी का अधिकतम तापमान 41 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम विज्ञान केंद्र patna के अनुसार चक्रवातीय परिसंचरण का क्षेत्र पूर्वी Bihar तक बना हुआ है। इनके प्रभाव से आर्द्रता में वृद्धि होने के साथ मौसम शुष्क बना रहेगा। 18 अप्रैल से मौसम में बदलाव आने के साथ गर्म हवा का प्रहार होगा। तापमान में दो से तीन डिग्री वृद्धि गर्मी के प्रभाव को बढ़ाएगा। दोपहर के समय बच्चे बुजुर्गों को घर में रहने की सलाह दी गई है। आपको बता दें कि Bihar में इस वर्ष पहली बार कल यानी मंगलवार को लू हीट वेव चली। patna का अधिकतम पारा भी पहली बार 40 डिग्री सेल्सियस पहुंच गया। mausam vibhag के अनुसार पूर्वी चंपारण और शेखपुरा जिला हीट वेव की चपेट में रहा। सूबे के 14 जिलों का तापमान 40 डिग्री सेल्सियस से अधिक दर्ज किया गया। रडार या उपग्रह से प्राप्त आंकड़ों के अनुसार प्रदेश में अगले पाँच दिनों के दौरान अधिकतम पारा और चढ़ेगा। इस दौरान तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की वृद्धि होने की संभावना है। mausam vibhag के अनुसार बुधवार को यानी आज प्रदेश के 14 जिलों में लू चलने का येल्लो अलर्ट जारी किया गया है, जिस कारण पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सिवान, बक्सर, रोहतास, कैमूर, औरंगाबाद, नवादा, शेखपुरा, मुंगेर, जमुई, बांका और खगड़िया में भीषण लू चलने की संभावना है। mausam vibhag के अनुसार आज और अगले दो तीन दिनों तक तापमान में वृद्धि की संभावना है। साथ ही भीषण गर्मी का प्रकोप बना रहेगा। आपको बता दें कि आज से ही उष्म लहर यानी लू का येल्लो अलर्ट भी जारी किया गया है। साथ ही बच्चों और बुजुर्गों को दोपहर को बिना वजह धूप में निकलने से परहेज करने को कहा गया है। patna समेत प्रदेश में गर्म हवा के प्रभाव से मौसम शुष्क बना रहेगा। अगले चार से पाँच दिनों के दौरान तापमान में दो से तीन डिग्री की वृद्धि के साथ गर्मी बढ़ेगी।